हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है send automated Outlook emails and SMS for Facebook leads. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ही समझेंगे कैसे आप एक ऐसा integration बना सकते हैं फेसबुक लीड एड्स Outlook के बीच में और ट्विलियो के बीच में, कि जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट हो फेसबुक लीड एड्स से तो ऑटोमेटिकली वो लीड को एक automated मेल चला जाए Outlook पे और सेम लीड को एक automated SMS भी चला जाए उसके फ़ोन नंबर पे। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग integration software है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Facebook lead ads, action step में आपको लेना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 और लास्ट एक्शन स्टेप में आपको लेना है ट्विलियो, जो कि एक SMS sending application है। तो दोस्तों अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
तो दोस्तों ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पे मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ send automated Outlook emails and SMS for Facebook leads. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को। और सिलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करना चाहता हूँ। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे। तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में हम यहाँ पे सर्च करेंगे फेसबुक लीड एड्स। ओके, तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ फेसबुक और नीचे से आपको फेसबुक लीड एड्स चूज़ करना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू लीड इंस्टेंट और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Facebook lead ads account. तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है।
एक और चीज़ दोस्तों, जब आप ये ऑटोमेशन बना रहे होंगे तो आपको पहले ही आपके ब्राउज़र में जो फेसबुक का अकाउंट है उसको लॉगिन करके रखना है और जो Outlook का अकाउंट है उसको भी लॉगिन कर लेना है और जो ट्विलियो का अकाउंट है वो भी लॉगिन करके रखना है। मैं मेरे यूज़ केस में ट्विलियो यूज़ कर रहा हूँ जो कि एक SMS सेंडिंग एप्लीकेशन है। आप आपके हिसाब से कोई भी अनदर एप्लीकेशन भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन इधर पर हम ट्विलियो का उपयोग करेंगे जिसकी मदद से हम SMS भी भेज सकें, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं, या तो आपको ऐड न्यू कनेक्शन का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और आप देख सकते हैं हमारा जो ऑथराइजेशन है यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। इसका मतलब ये है जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप कुछ फीस देख सकते हैं जैसे कि पेज और लीड जनरेशन फॉर्म। तो यहाँ पे आपको पेज सिलेक्ट करना है, इधर पर आपको लीड जनरेशन फॉर्म सिलेक्ट करना है। तो जो भी पेज आपने क्रिएट करके रखे होंगे आपके फेसबुक अकाउंट में वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आपके यूज़ केस के अकॉर्डिंग आप पर्टिकुलर पेज यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अभी मैंने मेरे यूज़ केस के लिए एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है टेलीकॉम कनेक्ट। तो यहाँ पे मैं पर्टिकुलर पेज को चूज़ कर लेता हूँ टेलीकॉम कनेक्ट को, और उसके बाद हम यहाँ से लीड जनरेशन फॉर्म भी सिलेक्ट कर लेते हैं। तो जो भी लीड जनरेशन फॉर्म आपने पर्टिकुलर पेज में क्रिएट करके रखा होगा वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास तीन फॉर्म्स हैं, तो मैं न्यू लीड फॉर्म पे काम करना चाहता हूँ, तो इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब इधर पर आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, मैं आपको ले चलता हूँ फेसबुक पर। इस पर्टिकुलर पेज पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है टेलीकॉम कनेक्ट। अगर आप new lead generation form create करना चाहते हैं तो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। आपको ये पर्टिकुलर पेज ओपन कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर पेज पे आप काम कर रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है मोर टूल्स पे, फिर आपको क्लिक करना है मेटा बिजनेस सूट पे, और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऑल टूल्स पे। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है इंस्टेंट फॉर्म्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपने जो भी फॉर्म्स क्रिएट करके रखे होंगे आपके पेज में वो आपको यहाँ पे विजिबल होंगे। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू लीड फॉर्म शो हो रहा है, लीड फॉर्म यहाँ पे शो हो रहा है और दोनों का स्टेटस है एक्टिव, ठीक है। अगर आप न्यू फॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्रिएट फॉर्म पे क्लिक करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है न्यू फॉर्म का, दूसरा है डुप्लीकेट एंड एग्जिस्टिंग फॉर्म। तो अगर आप पर्टिकुलर एग्जिस्टिंग फॉर्म में कुछ चेंजेस करके न्यू फॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं तो आप ये वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, या तो आप एक फ्रेश न्यू फॉर्म भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह आप ये चीज़ कर लेंगे। अब मैं आ जाऊंगा वापस मेरे Pabbly Connect पे। इधर पर हमने पर्टिकुलर लीड जनरेशन फॉर्म भी चूज़ कर लिया है और पेज भी सिलेक्ट कर लिया है, ठीक है। इधर पर एक इंपॉर्टेंट नोट भी गिवन है, please note that after clicking the save and send test button you will need to generate sample submission of your lead ads form by clicking on the preview form button and filling out the form. Make sure that the lead generation form is live before making the sample submission. तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लीड जनरेशन फॉर्म है वो लाइव हो, लेकिन इधर पर हम टेस्ट सबमिशन कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे लर्न मोर पे क्लिक करना है, इस हाइपर लिंक पे आपको क्लिक करना है, तो आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कैसे आपको इस प्रोसेस में आगे बढ़ना है। यहाँ पे आपको एक लिंक भी मिलती है Facebook lead ads testing tool की, इस पे आपको क्लिक करना है। तो आप सीधे आ जाएंगे मेटा फॉर डेवलपर्स के पेज पे। इधर पर आप पर्टिकुलर पेज सिलेक्ट कर लें और पर्टिकुलर फॉर्म सिलेक्ट कर लें और प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे क्लिक करके आप टेस्ट लीड जनरेट कर सकते हैं Facebook lead ad generation form में, ठीक है।
ये पेज मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा है, मैं आपको ले चलता हूँ मेटा फॉर डेवलपर्स के पेज पे। यह हमें मेटा फॉर डेवलपर्स के पेज पे। इधर पर मैंने पेज सिलेक्ट कर लिया टेलीकॉम कनेक्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरियस पेजेस मेरे को शो रहा है। इधर पर मैंने मेरा पेज सिलेक्ट कर लिया टेलीकॉम कनेक्ट और इधर पर फॉर्म भी मैंने सिलेक्ट कर लिया न्यू लीड फॉर्म, ठीक है। अब मैं जैसे ही क्लिक करूँगा प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे तो हमारे स्क्रीन पे फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इधर पर मैं क्लिक करता हूँ प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे और आप देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गया है। अब इधर पर हम टेस्ट लीड जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डमी डिटेल्स फिल करूँगा, email, full name, mobile number और सिटी, और उसके बाद हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा। लेकिन पहले हम इधर पर क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे, जिससे हम एक सैंपल सबमिशन कर सकें हमारे लीड जनरेशन फॉर्म में। इधर पर आप देख सकते हैं शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है, ठीक है। हमने save and send test request वाली बटन पे क्लिक कर लिया है। अब हम आ जाते हैं Facebook lead as testing tool पे, मेटा फॉर डेवलपर्स वाले पेज पे। इधर पर हम डमी डिटेल्स फिल करते हैं और ये डिटेल्स हम कैप्चर करेंगे Pabbly Connect में। ओके, तो यहाँ पे मैं डमी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। लेट्स से ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैं देना चाहता हूँ demo at the rate Pabblytuts dot com. Okay, full name हम दे देते हैं let's say demo person. Okay, mobile number में हम एक रैंडम मोबाइल नंबर यहाँ पे दे देते हैं। ओके, और सिटी हम दे देते हैं for example Mumbai. Okay, next पे क्लिक करते हैं, सबमिट कर देंगे और आप देख सकते हैं thanks you are all set, you can visit our website और एग्जिट the form now. तो बेसिकली हमने यहाँ पे टेस्ट लीड जनरेट कर ली है। Pabbly Connect में वापस आ जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। ईमेल हमने जो फिल करा वो ईमेल हमको यहाँ पे शो रहा है demo at the rate Pabblytuts dot com. Full name में डेमो पर्सन शो हो रहा है, फुल मोबाइल मोबाइल नंबर में रैंडम मोबाइल नंबर मिल गया है, सिटी में मुंबई शो हो रहा है, created time, date and time यहाँ पे शो हो रहा है, आईडी, फॉर्म आईडी, फील्ड डेटा और कुछ अदर डिटेल्स हमको यहाँ पे शो हो रही हैं। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने फेसबुक लीड एड्स में एक टेस्ट लीड जनरेट करके वो डिटेल्स हमने कैप्चर कर ली Pabbly Connect में। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारा ऑब्जेक्टिव है send automated Outlook emails and SMS for Facebook leads. Okay, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हमको Facebook leads को एक ऑटोमेटेड ईमेल भेजना है उनके Outlook मेल पे और एक SMS भेजना है उनके फ़ोन नंबर पे, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। तो इस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए आपको क्या करना है, एक्शन स्टेप में आना है। यहाँ पे चूज ऐप में आपको पहले सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365। तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। ओके, और यहाँ से मैं चूज़ कर लेता हूँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365, ठीक है। और एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है सेंड ईमेल। बेसिकली हम Outlook पे मेल भेजना चाहते हैं, इसलिए हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 चूज़ करेंगे। क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन में जो बोल रहा है कनेक्ट माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं और अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365।
और फिर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है let this app access your info. तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है एक्सेप्ट वाली बटन पे और आपका जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। इस, इसका मतलब ये होगा जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं जैसे कि subject, content type, body content to recipient. Okay, तो इधर पर आपको सब्जेक्ट क्या देना है, आप क्या सब्जेक्ट लाइन रखना चाहते हैं वो आपको इधर पर डालना है। तो इधर पर हम सब्जेक्ट लाइन दे देते हैं लेट्स से थैंक यू. उसके बाद इधर पर हम नेम मैप करेंगे, मैपिंग भी समझेंगे हम क्या होता है। पहले हम इधर पर सब्जेक्ट लाइन डालते हैं thank you for submitting the form. Okay, ये सब्जेक्ट लाइन हो गई। मैं चाहता हूँ कि जो भी मेल जाए मेरे टारगेट रेसिपिएंट को सब्जेक्ट लाइन में हमेशा यही रहे, लेकिन इधर पर मैं एक और चीज़ चाहता हूँ कि जो नाम है, मतलब पर्टिकुलर पर्सन का थैंक यू के बाद अगर इधर पर नाम डाल दूँ वो हमेशा चेंज होता जाए। तो इसके लिए हम मैपिंग का इस्तेमाल करते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। डेटा मैप कैसे करते हैं, आपको डेटा मैप करना है। ये जो प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पर शो रहा है, इधर से आपको डेटा मैप करना है। तो हम फुल नेम देना चाहते हैं इधर पर, तो हम यहाँ पे फुल नेम मैप कर देते हैं कुछ इस तरह। अब होगा क्या, thank you demo person for submitting the form, ये सब्जेक्ट लाइन जाएगी इस टारगेट रेसिपिएंट को, ठीक है। लेकिन जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और हमारा जो नेक्स्ट यूज़र होगा उस जिसकी ईमेल आईडी यहाँ पे हम डालेंगे या ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी क्योंकि हम इधर पर डेटा मैप करेंगे, तो उस पर्टिकुलर ईमेल आईडी पे जो मेल जाएगा उसका पर्टिकुलर पर्सन का यहाँ पे नाम आ जाएगा, उसका फुल नेम आ जाएगा, क्योंकि हम मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये चीज़ आपको समझना है, ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि मैपिंग की मदद से आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं और कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा। तो मैनुअली टाइप किया मैंने ये चीज़ thank you for submitting the form और डेटा मैप करा मैंने ये फुल नेम, ठीक है। तो ये डिफरेंस आपको समझना है, ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ठीक है। हमने हमारा यहाँ पे डेटा मैप कर दिया है। अब हम इधर पर कंटेंट टाइप चूज़ कर सकते हैं, तो आप इधर पर एच टी एम एल भी चूज़ कर सकते हैं, प्लेन टेक्स्ट भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉपर फॉर्मेटिंग में मेल भेजना है तो आप इधर पर एच टी एम एल चूज़ करें। अभी हम इधर पर प्लेन टेक्स्ट चूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमको एक सिंपल टेक्स्ट मेल भेजना है, ठीक है। उसके बाद आपको इधर पर बॉडी कंटेंट में पर्टिकुलर, अ, मेल डालना है, क्या आप भेजना चाहते हैं, ठीक है। तो enter the message, do do not pass any double quotes inside the content, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, कोई डबल कोट्स आपको यहाँ पे नहीं डालना है। इधर पर बॉडी कंटेंट के लिए मैंने एक स्टैंडर्ड मेल ड्राफ्ट करके रखा है, वो मैं आपको इधर पर दिखा देता हूँ। इस पर्टिकुलर मेल को हम यहाँ से कर लेते हैं copy. Okay, hello, thank you for showing interest, we have received your details, name, email, phone number, city, our team member will connect with you soon, regards Telecom Connect, ठीक है। तो मेरे यूज़ केस के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने मेल ड्राफ्ट करा है, आप आपके यूज़ केस के अकॉर्डिंग मेल ड्राफ्ट करेंगे। उसके बाद हम इधर पर आ जाते हैं बॉडी कंटेंट में, हम इसको यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। ओके, इधर पर मैं इसको फॉर्मेट कर लेता हूँ पहले। ओके, तो हमारा मैसेज कुछ इस तरीके से दिखेगा, हमारा जो मेल जाएगा वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, hello, thank you for showing interest, we have received your details. इधर पर हम डिटेल्स मैप कर देंगे पर्टिकुलर पर्सन की। Our team member will connect with you soon, teams tele regards Telecom Connect. Okay, तो इधर पर हमको क्या करना है, हेलो के बाद इधर पर हम नेम दे के, ठीक है। तो इधर पर हम मैपिंग का ही इस्तेमाल करेंगे। नेम क्या है, डेमो पर्सन, ये हमने मैप कर दिया। कुछ इस तरह आपको डेटा मैप करना है, ठीक है। और आपने समझ लिया कि अगर आप डेटा मैप करेंगे तो हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा, मतलब जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो डेटा हम मैप कर रहे हैं ये वैल्यू चेंज होती जाएंगी, ठीक है। Name, we have received your details, इधर पर हम डिटेल्स मैप कर देते हैं, तो फर्स्ट नेम हो जाएगा, तो फुल नेम हो जाएगा डेमो पर्सन, ईमेल एड्रेस हम यहाँ पे मैप कर देते हैं demo at the rate Pabbly tues dot com, phone number में हम फ़ोन नंबर मैप कर देते हैं, ये रैंडम फ़ोन नंबर हमने मैप कर दिया, और सिटी में हम सिटी मैप कर देते हैं, तो सिटी मुंबई रिसीव्ड हुआ, ये हमने मैप कर दिया, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारा मेल जाएगा, ठीक है। अब इधर पर आपको क्या करना है, टू रेसिपिएंट में आपको एंटर टू रेसिपिएंट ईमेल, तो इधर पर आपको डेटा मैप ही करना है, इस पर्टिकुलर आईडी को आपको ईमेल आईडी को मैप कर देना है, ठीक है। अब इधर पर हमको अभी मेल रिसीव इसलिए नहीं होगा क्योंकि एक डमी ईमेल एड्रेस है, ठीक है। इधर पर मैं एक वैलिड, वैलिड ईमेल एड्रेस डाल रहा हूँ, बेसिकली मेरे Outlook ईमेल डाल रहा हूँ यहाँ पे मैं, इसकी मदद से मैं Outlook पे आपको मेल शो कर पाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं टू रेसिपिएंट में वैलिड ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे मैंने वैलिड ईमेल एड्रेस डाल दिया है, सिंपली क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। मैं आपको दिखाता हूँ Outlook पे जाके कि हमको मेल रिसीव्ड हुआ है कि नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं रिसेंटली हमको एक मेल रिसीव्ड हो गया है, thank you demo person for submitting the form. तो आप देख सकते हैं सब्जेक्ट लाइन हमको रिसीव्ड हुई है, thank you demo person for submitting the form, और मेल हमको रिसीव्ड हुआ है hello demo person, thank you for showing interest, we have received your details, name demo person, email address यहाँ पे शो रहा है, फ़ोन नंबर में रैंडम फ़ोन नंबर शो रहा है, city, our team member will connect with you soon. तो जैसा मैसेज हमने वहाँ पे ड्राफ्ट करा था वैसा का वैसा मैसेज हमको मेल के बेसिस पे इधर पर शो हो रहा है Outlook में, ठीक है। तो कुछ इस तरह आप टारगेट रेसिपिएंट को Outlook पे मेल भेज सकते हैं Pabbly Connect की मदद से ऑटोमेटिकली, ठीक है। हम Pabbly Connect में वापस आ जाते हैं। अब हमने हमारे ऑटोमेशन की जो दो स्टेप है यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमको पर्टिकुलर टारगेट रेसिपिएंट को SMS भी भेजना है उसके फ़ोन नंबर पे। अब हम SMS कैसे सेंड करेंगे, हम SMS सेंडिंग एप्लीकेशन की मदद से SMS सेंड करेंगे। हम इधर पर यूज़ कर रहे हैं ट्विलियो का। तो इधर पर मैं क्या करूँगा, ऐड एक्शन स्टेप में आऊँगा, यहाँ पे चूज़ ऐप में आपको सर्च करना है ट्विलियो, ठीक है। अगर आप another SMS sending application choose कर रहे हैं तो वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है। आप क्लिक सेंड की मदद से भी SMS सेंड कर सकते हैं, वो भी एक SMS सेंडिंग एप्लीकेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ ट्विलियो और यहाँ से मैं ट्विलियो चूज़ कर लेता हूँ। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है send SMS message, click करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे, तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट ट्विलियो अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे ट्विलियो और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे डालना है अकाउंट एस I D, Authorization token, account S I D फिर से यहाँ पे डालना है, ठीक है। और ये दोनों चीज़ें आपको कहाँ पर मिलेगी, enter your account S I D and authorization token, click here. तो बेसिकली आपको ट्विलियो का अकाउंट लॉगिन करके रखना है। उसके बाद आप इधर पर हाइपर लिंक पे क्लिक कर सकते हैं, क्लिक हियर वाले वर्ड पे आप इधर पर क्लिक कर दें और आप आ जाएंगे स्पेस पे। फिर आपको क्लिक करना है A P I keys and tokens पे। तो आपको यहाँ पे अकाउंट एस I D मिल जाएगा और टोकन भी मिल जाएगा। तो अकाउंट एस I D हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ये मैंने कॉपी कर लिया। सिंपली यहाँ पे इधर पर अकाउंट एस I D में इसको कर देते हैं पेस्ट, ओके। और ये वाले टैब में भी हम इसको कर देते हैं पेस्ट। उसके बाद हमको ऑथराइजेशन टोकन भी यहाँ पे डालना है, तो ऑथराइजेशन टोकन को हम यहाँ पे रिवील करेंगे। ये आप देख सकते हैं ऑथ टोकन यहाँ पे शो रहा है, इसको मैं यहाँ पे रिवील करता हूँ और इधर से हम इसको कॉपी करके सिंपली यहाँ पे इसको कर देते हैं पेस्ट। सेव पे क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हैं मेरा जो ट्विलियो का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह ही करना है। अब नीचे आप कुछ फील्ड्स देख सकते हैं, जैसे कि body of the S M S, sender number, recipient number, okay. तो आपको इधर पर body of the S M S में पर्टिकुलर मैसेज टाइप करना है, ड्राफ्ट करना है, जो मैसेज आप पर्टिकुलर टारगेट रेसिपिएंट के नंबर पे भेजना चाहते हैं SMS के तौर पे, ठीक है। तो इधर पर मैं सेम मैसेज यहाँ पे भेजना चाहता हूँ, ये जो मैंने मेल भेजा है इसको मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। ये सेम स्टैंडर्ड मैसेज यहाँ पे मैं SMS के तौर पर भेजना चाहता हूँ, तो इधर पर मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, ओके। इधर पर मैं फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ ज़रा सा, ओके। तो यहाँ पे मैंने स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट कर लिया है। इधर पर हम डेटा मैप करते हैं जैसा हमने प्रीवियस स्टेप में करा है, ठीक है। तो हेलो के बाद इधर पर नेम हमको देना है, तो नेम हम मैप कर देते हैं। नेम क्या है, डेमो पर्सन, ये हमने नेम मैप कर दिया, ओके। उसके बाद हमको डिटेल्स यहाँ पे मैप करना है, तो डिटेल्स हम दे देते हैं। डेमो पर्सन नेम है, ईमेल एड्रेस क्या है, demo at the rate Pabblytues dot com, random phone number यहाँ पे मैप कर देते हैं, ओके। सिटी में हम सिटी मैप कर देते हैं, सिटी क्या है, मुंबई, ये हमने मैप कर दिया। ये हमने डेटा मैप कर दिया है और स्टैंडर्ड मैसेज भी ड्राफ्ट कर लिया। ऐसा कैसा SMS चला जाएगा पर्टिकुलर टारगेट रेसिपिएंट के फ़ोन नंबर पे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेंडर नंबर डालना है। अब सेंडर नंबर आपको यहाँ पे क्या डालना है, the approved sending number in your Twilio account, example ये, ठीक है। तो इधर पर मैं आपको ले चलता हूँ ट्विलियो पे। इधर पर आप देख सकते हैं मेरे पास मेरा ट्विलियो अकाउंट का नंबर है, ये हम इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे। अब इधर पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये मेरे ट्रायल ट्विलियो अकाउंट का नंबर है, तो जो मैसेज हमको रिसीव्ड होगा वो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से रिसीव्ड होगा। अगर आप अपग्रेड ट्विलियो अकाउंट चूज़ कर रहे हैं तो वो आपको मैसेज कुछ अलग तरीके से रिसीव होगा, वो हम बाद में समझेंगे। यहाँ पे मैंने सेंडर नंबर में डाल दिया, आपको ट्विलियो सेंडर नंबर यहाँ पे डालना है, ठीक है। रेसिपिएंट नंबर में आपको डेटा मैप ही करना है कुछ इस तरह, जैसे कि रैंडम फ़ोन नंबर ही हमने मैप कर दिया, ठीक है, जिससे हमेशा नंबर चेंज होता जाए टारगेट रेसिपिएंट का। लेकिन अभी ये डमी फ़ोन नंबर है, तो इधर पर मैं वैलिड फ़ोन नंबर डाल देता हूँ मेरा, जिसकी मदद से मैं आपको SMS शो कर पाऊँ कि कैसा एस, कैसे SMS रिसीव्ड होता है, ठीक है। तो रेसिपिएंट नंबर में यहाँ पे मैं एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल देता हूँ, ओके। तो यहाँ पे मैंने मेरा वैलिड फ़ोन नंबर डाल दिया है। अब मैं क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे।
और आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको बॉडी में शो हो रहा है send from your Twilio trial account. तो मैंने जैसा कि आपको बताया कि इधर पर ये जो सेंडर नंबर में हमने डाला है ये ट्रायल अकाउंट में यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे हमको बॉडी में ये चीज़ शो हो रही है। अगर आप अपग्रेड ट्विलियो अकाउंट का नंबर चूज़ करेंगे या डालेंगे तो आपको ये चीज़ यहाँ पे नहीं आएगी, send from your Twilio trial account. ठीक है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ पर्टिकुलर SMS का जो हमको रिसीव्ड हुआ है मेरे पर्टिकुलर फ़ोन नंबर पर, जो वैलिड फ़ोन नंबर यहाँ पे मैंने डाला है, तो वो SMS मैं आपको शो करता हूँ। ठीक है, और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से SMS रिसीव्ड होता है। ये SMS मेरे को रिसीव्ड हुआ है अभी पर्टिकुलर वैलिड फ़ोन नंबर पे जो मैंने डाला है। तो कुछ इस तरीके से आप SMS भी सेंड कर सकते हैं टारगेट रेसिपिएंट को पर्टिकुलर फ़ोन नंबर पे। Pabbly Connect में वापस आ जाते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह ये ऑटोमेशन वर्क करता है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Facebook lead ads trigger event हमने लिया new lead instant, action step में हमने लिया माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 एक्शन इवेंट हमने लिया सेंड मेल, और लास्ट एक्शन स्टेप में हमने लिया ट्विलियो और एक्शन इवेंट हमने लिया send S M S message, जिसकी मदद से हमने टारगेट रेसिपिएंट के फ़ोन नंबर पे SMS भी भेज दिया। दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है। मतलब जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट होगी फेसबुक लीड एड्स पे, तो तुरंत उस पर्टिकुलर लीड के ईमेल एड्रेस पे एक मेल चला जाएगा Outlook में, और पर्टिकुलर टारगेट रेसिपिएंट के फ़ोन नंबर पे एक SMS चला जाएगा उस टारगेट रेसिपिएंट को। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। अगर आप भी इस वर्कफ्लो पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.